सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो दोस्तों मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने Giri Tutorials के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस लेक्चर में basically what we are going to study कि मैं पढ़ने वाला नहीं, पढ़ने नहीं, पढ़ाने वाला हूँ where the mind is without fear 10th standard English के बारे में, ठीक है। अभी पोएम क्या है, कैसा है, किस तरीके से, ये सारी चीजों के बारे में हम क्या बात करेंगे। और ये जो पोएम लिखा गया हमारे rabindranath tagore जी द्वारा लिखा गया, अगर मैं बात करूँ तो जानी मानी पर्सनालिटी है दोस्तों। हमारे अगर इतिहास के पन्ने अगर आप पलटोगे तो आपको इनके बारे में एक बहुत ही डिटेल इंफॉर्मेशन देखने मिलेगी, इनके कॉन्ट्रीब्यूशंस के बारे में आपको पता चलेगा दोस्तों। तो चलिए एक एक करके यहाँ पे चीजों के बारे में हम स्टार्ट करते हैं और लेक्चर की शुरुआत करते हैं। अब सबसे पहले एक चीज इस पोएम की अगर मैं बात करता हूँ, ये जो पोएम लिखा गया था, ये पोएम लिखा गया था ईयर 1910 में लिखा गया था। यानी हमारी जो देश की जो आजादी जो हमें प्राप्त हुई थी वो ईयर 1947 में हुआ, हुआ था। यानी ये हमारा जब गुलामी का समय चल रहा था हमारे देश का, जब हम अंग्रेज के गुलाम थे, तो उस टाइम पे ये जो पोएम था ये क्या लिखा गया था। तो चलिए एक एक करके यहाँ पे हम चीजें देखते हैं। सबसे पहले एक चीज क्या बोला गया है यहाँ पे, एक चीज मैं बता दूं, ये जो पोएम था ये पोएम आपके rabindranath tagore जी ने एक कहीं ना कहीं एक प्रार्थना के फॉर्म में हमारे जो भगवान होते हैं, हमारे जो डाइटीज होते हैं, उनको क्या ये लिखा है, जहां पे वो विनती कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं हमारे देश को एक अच्छे, बोलते हैं ना, एक अच्छे समय में लेकर आ जाए या फिर उनको अच्छी अच्छी चीजें प्राप्त हो जाए, उसके बारे में उन्होंने क्या रिक्वेस्ट क्या की है। तो चलिए बात करते हैं। Where the mind is without fear, at the head is held high, where the knowledge is free. क्या इसका मतलब क्या? ये कहीं ना कहीं जो rabindranath tagore की एक प्रार्थना है भगवान से कि ए भगवान की हमारा जो देश है उसको आजाद कर दिया जाए, जहां पर जो लोग है वो क्या सर उठा के जी सके, जहां पर उनके दिमाग में किसी भी तरीके का टेंशन ना हो, किसी तरीके का स्ट्रेस ना हो और वो ना किसी के, के गुलाम रहे, जहां पर वो अपनी मर्जी के मालिक हो, जहां पर वो अपनी चीजें क्या खुद से कर पाए जो उनका मन क्या करे। यहाँ पे उन्होंने ये भी कहा है where the knowledge is free. अब ये चीज क्यों कही है कि जहां पे नॉलेज क्या फ्री हो, मतलब जहां पे हर एक इंसान को पढ़ने का अधिकार हो। अब यहाँ पे हम थोड़ी बात कर लेते हैं। अब पढ़ने का अधिकार मतलब इससे कहा क्या गया है, मतलब देखो जब ब्रिटिश सिस्टम था, जब ब्रिटिश, अ, जब राज किया करते थे हमारे देश पे, तो कहीं ना कहीं एक बैरियर जैसा था कि जहां पर अगर आपको स्कूल जाना है तो इसी पर्टिकुलर, पर्टिकुलर लोग ही स्कूल जा सकते हैं, या फिर ये पर्टिकुलर लोग इन्हीं पर्टिकुलर लैंग्वेज में ही उनको एजुकेशन क्या करना पड़ेगा, ग्रैब करना पड़ेगा, वरना नहीं कर पाएंगे। तो इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए rabindranath tagore जी भगवान से क्या ये विनती कर रहे हैं कि एक ऐसी जगह, एक ऐसा समय लाओ जहां पर नॉलेज फ्री हो, जहां पे हर एक को पास अधिकार हो कि वो क्या कर सके, वो आपके जो एजुकेशन है वो क्या ग्रैब कर सके। और साथ ही साथ वो ये भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि एजुकेशन ग्रैब करे, लेकिन जो उन्हें ग्रैब करना वो कर सके। ऐसा नहीं कि कोई बोले कि हम तुम्हें ये करना है तो यही करना पड़ेगा, नहीं, उनके पास एक पूरी फ्रीडम होनी चाहिए, टोटल फ्रीडम होनी चाहिए कि वो अपने हिसाब से जो एजुकेशन है वो क्या चूज क्या कर सके।
Where the world has not been broken up into fragments by narrow domestic walls. क्या बोला गया कि देखो, एक खुशबू देखना, एक फ्रेगमेंट्स की अगर खुश फ्रेग्रेंस की अगर बात करूँ तो एक खुशबू कैसी होती है, वो बिखरी हुई रहती है, वो एक जगह रहती है नहीं। तो यहीं पे हम, हमारे रविंद्रनाथ टैगोर जी ने इसे रिलेट करते हुए कहा है कि मुझे, हमें एक ऐसा देश चाहिए जहाँ पर लोग मिलजुल के रहे, प्यार से रहे, एकत्र रहे, यूनिटी दिखे उनमें। हम, मैं नहीं चाहता कि मेरा देश आगे चलकर ऐसा देश दिखे जो जात पात पे, धर्म पे, अमीर और गरीब के हिस्सों में क्या बटा रहे, जहाँ पे लोगों की सोच के वजह से लोगों में क्या हो, लोगों में डिवीजन हो, तो वो ये नहीं चाहते थे। बाय नैरो डोमेस्टिक वॉल्स मतलब छोटी सोच, मतलब लोग जात पात के नाम पे लड़ जाते, लड़का लड़की के नाम पे लड़ जाते, फिर उसके गोरे काले के भेद पे लड़ने लगते, अमीर और गरीब के नाम पे लड़ने लगते। तो ये सारी चीजें मुझे नहीं चाहिए। मुझे एक ऐसा देश चाहिए जहाँ पर मेरे भारतवासी, जहाँ पे मेरे देशवासी सब एक साथ मिलजुल कर प्यार से क्या रहे और एक दूसरे का बैकबोन बन के क्या रहे। फिर क्या बोला है, where the words come out from the depth of truth, where the tireless striving stretches its arm towards the perfection. क्या बोला गया इसका मतलब? इसका मतलब ये बोला गया कि जहाँ पर एक, एक ऐसा हो कि जहाँ पर सच्चाई छुपी, छुपाई ना जा सके, जहाँ पे हर एक इंसान ईमानदारी की रोटी खाए, जहाँ पर हर एक इंसान बेनामी और अगर मैं बात करूँ तो झूठे पैसों की जो चीजें उसे पीछे छोड़कर एक ईमानदारी के रास्ते पे चले। और कहीं ना कहीं अब जब ईमानदारी के रास्ते पे ये चीजें चलने लगी तो जो मेरा देश होगा वो बहुत ही ज्यादा अच्छा हो जाएगा, बहुत ज्यादा क्या प्यारा हो जाएगा, जहाँ पे लोगों को सच्चाई के अलावा और कोई चीजों के बारे में पता ही ना हो। Where the tireless striving stretches its arm towards the perfection, जहाँ पर हर एक इंसान जो तैयार हो कि वो अपनी गलतियों को क्या करे, एक्सेप्ट करे और एक्सेप्ट करके उसको सुधारने की कोशिश करे और वो हमारे देश को एक अब बोलते हैं परफेक्शन की तरफ क्या लेकर जाए, तभी तो हमारा देश आगे बढ़ना क्या शुरू करे। फिर उसके बाद where the clear stream of reason has not lost its way into the dreary desert sand of dead habit. मतलब क्या बोला गया? मतलब ये बोला गया कि जहाँ पर एक जो इंसान हो वो कभी अपने लक्ष्य से, अपने मोटिव से, अपने गोल से कभी पीछे ना हटे, हमेशा उसको अपना जो गोल हो, अपना जो मोटिव हो, उसको क्या पता रहे और वो उसको लेकर वो जिंदगी में क्या आगे बढ़ता जाए। कभी भी वो अपना रास्ता क्या को जो हमारी आ, बोलते हैं ना पुर, पुराने रीति रिवाज थे, पुराने जो परंपरा थी, उन सभी के वजह से जो परंपरा किसी काम की नहीं थी और बेबुनियाद थी, उन परंपराओं के वजह से और जो गोल्स है, जो एम्स है, वो सारी चीजों को क्या पीछे छोड़ जाए। यही बोला कि dreary desert sand habit, where the mind is led forward by thee into the ever widening thought and action, into that heaven of freedom, my father, let my country awake. वही बोला गया कि जहाँ पे हर एक इंसान बहुत ही आराम से रहे, अपने हिसाब से चीजों को कर पाए और अपनी जिंदगी में अपना जो गोल है वो खुद क्या डिसाइड कर पाए और अपने थॉट और एक्शन हमेशा क्या अपने लोगों के लिए और अपनी सोसाइटी के लिए और अपने देश के लिए क्या आगे हमेशा समर्पित करें। मैं चाहता हूँ हे भगवान कि मेरे देश को आप उस, उस जगह पे क्या लेके जाओ या फिर उस समय पे क्या आप लेकर क्या चले जाओ, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली दोस्तों अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे मैंने आपको ये पोएम एक्सप्लेन कर दिया। अब अगले वीडियो में हम क्या करेंगे, अगले वीडियो में बेसिकली हम जो बात करने वाले हैं हम इसकी एक्सरसाइज के बारे में बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो मेरे ख्याल से चीज आपको क्लियर है, क्लियर है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, अपने दोस्तों से शेयर कर दो, ताकि ऐसे और कई सारे वीडियोस हम आपके लिए लेकर आ सके आपके अपने Giri Tutorials यूट्यूब चैनल पे दोस्तों। तो मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए घर पे रहो सुरक्षित, अपना ध्यान जरूर रखना दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।